वेल दोस्तों, Taarak mehta का उल्टा चश्मा टीवी का फेमस और सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले शो में से एक रहा है। इतना ही नहीं, ये सबसे लंबे समय तक चलने वाले शो में से एक रहा है। हर किरदार अच्छी तरह से गढ़ा गया है और दर्शकों के दिलों में जगह बनाने में कामयाब भी रहा है। हालांकि ज़बरदस्त फेमस होने के बावजूद कलाकारों के बारे में कुछ अज्ञात तथ्य हैं। हमें यकीन है कि आप इसके बारे में नहीं जानते होंगे। तो चलिए आइए आपको बताते हैं उन फैक्ट्स के बारे में हमारे इस वीडियो के माध्यम से। इस सीरियल में जेठालाल का सबसे जबरदस्त किरदार निभाने वाला दिलीप जोशी बापूजी की भूमिका निभाने वाले अमित भट्ट से असल जिंदगी में उम्र में बड़े हैं। उनकी केमिस्ट्री जैसा कि शो में दिखाया गया है सभी को बेहद पसंद आती है। अमित के बारे में बात करते करें तो वो खिचड़ी चुपके चुपके, यस बॉस जैसे कई शो में काम कर चुके हैं। वास्तव में वो सीरियल्स में बहुत अलग दिखते हैं। आपको बता दें कि दिलीप के दो बच्चे हैं जिनका नाम ऋत्विक जोशी और नियति जोशी है और उनकी शादी जयमाला जोशी से हुई है। वेल आपको बता दें, वहीं आपको पता है कि दया बेन उर्फ दिशा वकानी और सुंदरलाल जो ऑन स्क्रीन भाई बहन का रोल निभा रहे हैं वो वास्तविक जीवन में भी भाई बहन हैं। आपको बता दें कि ये अभी फिलहाल दया बहन इसमें नज़र नहीं आती हैं शो में, लेकिन कुछ वक्त पहले तक ये दोनों किरदार इसमें नजर आते थे। आपको बता दें कि मुनमुन दत्ता Taarak mehta का उल्टा चश्मा शो में तब शामिल हुई जब वो केवल 20 वर्ष की थी। 8 साल बाद आज तक वो बड़ों का रोल निभाने वाले लोगों में सबसे कम उम्र की सदस्य हैं। अब बात करते हैं पोपटलाल की। जी हाँ, श्याम पाठक इस सीरियल में पोपटलाल भगवती प्रसाद पांडे की भूमिका निभा रहे हैं और उन्हें तूफान एक्सप्रेस के एक वरिष्ठ क्राइम रिपोर्टर के रूप में दिखाया गया है। वो सीरियल में कई वर्षों से कुंवारे होने के कारण शादी के ख्यालों में ही खोए रहते हैं, लेकिन असल जिंदगी में वो शादीशुदा हैं और 3 बच्चों के पिता हैं। उनकी एक बेटी और 2 बेटे हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि मंदर, अ, चंदवडकर, जिन्हें काल्पनिक गोकुल धाम सोसाइटी के सचिव के रूप में देखा जाता है, इस सीरियल में वो भिड़े मास्टर उर्फ आत्माराम तुकाराम भिड़े एक होम ट्यूटर की भूमिका में हैं, जो हमेशा अपनी नौकरी को लेकर तनाव में रहता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो असल जिंदगी में एक इंजीनियर हैं? जी हाँ, और वो इससे पहले दुबई में काम करते थे। हालांकि उनको फिल्मों में और एक्टिंग में इंटरेस्ट था, इसीलिए वो एक्टिंग की ओर अपने इंजीनियर को छोड़ करके रुख कर गए और अभी आप उनको Taarak mehta के उल्टा चश्मा में देख सकते हैं। वेल, अय्यर के चरित्र को निभाने वाले तनुज महाशब्दे ने शो में एक लेखक के रूप में शुरुआत की थी। हालांकि दिलीप जोशी के एक सुझाव के बाद ही निर्माता ने उन्हें अय्यर की भूमिका देने का फैसला किया। वो वास्तविक जीवन में एक महाराष्ट्रियन है, ना कि कोई साउथ इंडियन, जैसा कि शो में दिखाया गया है। क्या आपको ये फैक्ट पता था?
हमें ज़रूर बताइए। वेल, आपको बता दें कि गोगी और टप्पू का किरदार निभाने वाले समय शाह और भव्या गांधी वास्तविक जीवन में चचेरे भाई हैं। इन दोनों के रोल को दर्शकों द्वारा काफ़ी पसंद किया जाता रहा है। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि दिशा वकानी जिन्होंने सीरियल में दयाबेन की भूमिका निभाई है, वो ग्रेजुएट हैं और उन्होंने ड्रामेटिक्स में डिग्री हासिल की है। हाँ, साथ ही बॉलीवुड फ़िल्मों में कई छोटी मोटी भूमिकाएँ और गुजराती नाटकों में काम भी किया है। उन्होंने Taarak mehta का उल्टा चश्मा में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। दिशा ने मैटरनिटी लीव लिया और अभी तक शो में वापस नहीं आई हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि शो में Taarak mehta का किरदार निभाने वाले शैलेश उर्फ Taarak mehta वास्तविक जीवन में एक लेखक और कवि हैं। जी हाँ, संयोग से वो शो में एक लेखक का किरदार ही निभा रहे हैं। वेल, आपको बता दें कि जेठालाल और दयाबेन के अलावा रीटा रिपोर्टर का किरदार भी लोगों ने काफ़ी पसंद किया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रीटा रिपोर्टर का रोल निभाने वाली प्रिया आहूजा रायजादा Taarak mehta का उल्टा चश्मा के डायरेक्टर मालव राजदा मालव राजदा की असली पत्नी है। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इनमें से कौन सा फैक्ट आपको सबसे पहले पता था आप ये भी बताइए। और अगर आपको ये बात नहीं पता थी तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये फैक्ट्स जानकर आपको कैसे लगे। इस तरह की और जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।